हाँ जी, अब हम स्टार्ट करते हैं क्या एक और नया टॉपिक। तो समझिए पहले उसको समझाने से पहले मैं आपको डायग्राम बना देता हूँ। बेटा डायग्राम है स्फेरिकल मिरर का, आप ध्यान से देखिए, है ना। ये स्फेरिकल मिरर का हम लोगों ने एक डायग्राम बनाया है। अब मेरी बात ध्यान समझिएगा आप लोग, मैंने यहाँ पे क्या करा है, एक प्रिंसिपल एक्सिस लिया है, ठीक है, यह this is the principal axis. बेटा एक बात को विशेष तौर पे ध्यान समझिएगा, हमने क्या करा है, यहाँ पे एक रे ली जो कि पैरेलल थी किसके, प्रिंसिपल एक्सिस के। लो भैया, और जो रे पैरेलल थी प्रिंसिपल एक्सिस के, ये जो पैरेलल थी प्रिंसिपल एक्सिस के ये रे, वो कहां से पास करेगी, वो किसी पॉइंट से पास कर रही है, मान लीजिए इस प्रकार से। अब तुम्हारे मन में आ तो रहा होगा कौन सा पॉइंट होगा, कौन सा पॉइंट होगा, है ना। ये तुम तो कई सारे तो मन ही मन सोच भी रहे होंगे कि ये वही पॉइंट है जो हम सोच रहे हैं, बट ठीक है, मैंने अभी सिर्फ बताया है कि एक पॉइंट है जहां से ये पास करी है, मतलब जहां पे ये प्रिंसिपल एक्सिस को कट कर रही है वो एक पॉइंट है समथिंग, ठीक है, इतना मैंने आपको बोला है। अब भाई ये बात तो क्लियर है कि ये जो है ये पैरेलल रे है किसके, प्रिंसिपल एक्सिस के। मैंने सिर्फ पैरेलल बोला और कोई वर्ड यूज नहीं किया है। ये पैरेलल किसके हैं, प्रिंसिपल एक्सिस के। मेरे शब्दों को ध्यान समझिएगा बेटा। आफ्टर रिफ्लेक्शन ये पास करी किसी ऐसे पॉइंट से जो प्रिंसिपल एक्सिस को कट करते हुए, मतलब प्रिंसिपल एक्सिस को कट करते हुए किसी पॉइंट से पास कर रही है। अब हम क्या करेंगे बेटा, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, मैं यहां आगे लिख देता हूं, यहां पे कहीं पर सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा। हाँ भाई बात तो सही यार। अब ये जो सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा, यहां से जो लाइन निकलेगी बेटा वो कहलाएगी नॉर्मल। क्या कहलाएगी, नॉर्मल। अरे रिफ्लेक्शन के जो लॉ है वो तो यहां भी वैलिड होंगे ना यार, और स्फेरिकल सरफेस से जो परपेंडिकुलर लाइन है वही तो नॉर्मल होती है यार। और भैया जो परपेंडिकुलर सरफेस से लाइन निकल, सरफेस से जो परपेंडिकुलर लाइन निकलती है वही तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होती है यार। अबे आ रहा है ना, सर्कल की प्रॉपर्टी है भैया, ये स्फीयर की प्रॉपर्टी है। कोई भी ऐसी लाइन जो स्फीयर के परपेंडिकुलर निकल रही हो वो सेंटर से पास करेगी, तो ये सेंटर से पास करने वाली लाइन हो गई, तो यही हो जाएगा अपना सेंटर ऑफ कर्वेचर, और ये हो जाएगा अपना पॉइंट जहां पे टच कर रही है, और इसी को हम बोल देंगे नॉर्मल। गेटिंग my point? अबे आ रहा है ना। अब सोच कि this angle is theta, then this angle is again theta. हाँ सर ये तो समझ में आता है सर, और अच्छे से आता है सर। तो बेटा मैं क्या कर सकता हूं, मैं बोल दूंगा कि भैया यहां पे परपेंडिकुलर खींच दीजिए इस प्रकार से। गेटिंग my point? यहां पे एक परपेंडिकुलर खींच दीजिए ऐसी।
अगर ये एंगल है, ऐसे लाइन है, ये थीटा है, तो ये भी थीटा होगा। तो भैया अगर ये थीटा, ये थीटा, ये परपेंडिकुलर, तो ये एंगल भी बराबर होंगे और ये बीच की लाइन कॉमन है, तो इसका मतलब ये, ये, ये और ये, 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 ये दो ट्राइंगल जो है, ध्यान समझिएगा, दोबारा बता रहा हूं मैं, ये ट्राइंगल और ये ट्राइंगल दोनों आपस में कॉन्ग्रेंट है। गेटिंग my point? तो what I can say कि ये पूरा यहां से यहां तक की जो दूरी होगी वो आर होगी। तो भैया मैं कह सकता हूं कि ये आर बाय टू और ये आर बाय टू हो जाएगी। गेटिंग my point? ये एंगल थीटा है, वो आर बाय टू है। अब आप इस ट्राइंगल को ध्यान से देखिए, इसको, इसको और इसको। बेटा इस ट्राइंगल को आप ध्यान से देखोगे, अब मैं एक काम करता हूं, नाम रख देता हूं। इस पॉइंट का नाम सी, इसका नाम एम, इसका नाम एन, इसका नाम क्यू, इसका नाम, बस काफी है, हो तो गया। तो what I can say कि C Q is equal to R, and अगर triangle C M N are congruent to triangle Q M N अगर कॉन्ग्रेंट है तो what I can say कि C M is equal to M Q and C M जो हो जाएगा बेटा यहां से सी से लेके एम तक की जो दूरी है वो सी से लेके क्यू तक की दूरी की आधी हो जाएगी, तो which is R by two. समझ में आ गया ना? तो ये आर बाय टू हो जाएगा सी एम। तो अब मैं समझ चुका हूं कि भैया अगर आप ध्यान से देखो तो इस ट्राइंगल में ये जो सी से लेके एन है, मैं क्या बोल सकता हूं इन ट्राइंगल, देखो मैं यहां लिख रहा हूं इन ट्राइंगल सी एम एन, ध्यान समझिएगा, जो कोस थीटा होगा, cos theta is equal to base which is R by two divide by hypotenuse which is C N. समझ में आ रहा है? तो यहां से जो सी एन हो जाएगा वो हो जाएगा R by two cos theta. अरे तो बेटा यही तो बन जाएगा R by two sec theta. तो सी एन की वैल्यू क्या आ रही है, R by two sec theta. मतलब what I can say कि ये जो दूरी है वो है R by two sec theta. आई मेरी बात समझ में? तो सर फिर ये दूरी कितनी हो जाएगी? तो बेटा ये दूरी हो जाएगी यहां से यहां तक की दूरी वो थी आर, तो ये बचेगी R minus R by two sec theta.
This is the exact answer for this distance. ये दूरी कितनी आएगी, ये मान लीजिए यहाँ पे हम लोग मान ओ क्यू मान लिया है, यहाँ पे पी पॉइंट मान लेते हैं, पी पॉइंट। तो बेटा ये दूरी कितनी आएगी, ये दूरी आएगी एनपी दूरी जो आएगी वो कितनी आएगी, NP will be equal to R minus R by two sec theta. अरे समझ में आ रहा है ना, पक्का ना, बोलो यार, पक्का यार, हाँ भैया। तो बेटा यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट अब आने वाला है। पहली बात तो तुम्हारे दिमाग में आया होगा कि कोई भी रे अगर पैरेलल आती है तो फोकस से पास करती है, ठीक है। अब कोई भी रे अगर पैरेलल से आएगी तो जिस पॉइंट से पास करेगी वो फोकस कहलाएगा। लेकिन मैं बोल रहा हूँ N is not a focus point, N वो पॉइंट है ही नहीं जो फोकस है। सर है ऐसे कैसे हो सकता है? बेटा मेरी बात ध्यान समझना, फोकस की डेफिनेशन क्या होती है? एक्चुअली फोकस में पैरेलल वर्ड यूज नहीं होता, सिर्फ एक और नाम यूज होता है। तो सबसे पहले आप एक काम कीजिए, फोकस की डेफिनेशन को नोट डाउन कीजिए, इसमें क्या लिखा हुआ है। बट इसको नोट डाउन कीजिए, फिर मैं आपको समझाता हूं इसमें क्या लिखा हुआ है। हाँ जी, तो बेटा फोकस की डेफिनेशन में एक बात आई कि इफ, क्या बोला गया, if a ray parallel and paraxial to the principal, sorry, parallel to the principal axis as well as paraxial, अगर रे पैरेलल है और पैरेक्सियल भी है तो ही वो जिस पॉइंट से पास करेगी वो फोकस कहलाएगा। सर ये पैरेक्सियल क्या होता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लेकिन मेरी बात समझना, हर पॉइंट फोकस पॉइंट नहीं कहलाता। अरे सर एक बड़ा कंफ्यूजन सा हो रखा है, फोकस क्या होता है? बेटा फोकस के लिए पैरेलल होनी चाहिए और पैरेक्सियल होनी चाहिए। मैं आपको एक एग्जांपल लेता हूं, जैसे मान लीजिए कि if theta is very small, theta equals to very small, theta बहुत छोटा एंगल है, बहुत छोटा। अब वो इतना छोटा है, इतना छोटा है कि जो एनपी होगा उसको मैं लिख सकता हूं r minus r by two sec theta. बेटा जो सेक थीटा है वो अगर एंगल थीटा अगर बहुत छोटा है, टेंड्स टू जीरो है, तो we can write sec theta tends to one. और उस केस में मैं लिख पाऊंगा कि जो एनपी हो जाएगा वो हो जाएगा approximately equals to R minus R by two. तो इसका जो आंसर आएगा वो अप्रोक्सीमेटली आर बाय टू आएगा।
अब समझ में आ रहा है ना? तो बेटा अगर एंगल बहुत छोटा हो गया, बहुत छोटा हो गया, तो ये एनपी की वैल्यू अप्रोक्सीमेटली आर बाई टू आएगी। और एक्चुअली पैरेक्सियल का मतलब भी यही होता है कि जिस रे, जो रे जो है वो किस एंगल पे गिर रही है। अगर एंगल बहुत छोटा है, बहुत छोटा है, मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस अगर बहुत छोटा है ना, तो ही हम लोग कंसिडर क्या करते हैं, पैरेक्सियल कंसिडर करते हैं। तो बेटा बात क्या हो रही है यहाँ पे, पैरेक्सियल तभी होगी जब एंगल बहुत छोटा होगा। तो रे अगर पैरेलल है और पैरेक्सियल है तो ही मैं क्या, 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 तो ही मैं कह सकता हूँ कि ये जिससे पास करेगी वो फोकस होगा। सर ये क्या मतलब? मतलब ये है कि अगर पैरेलल होगी और पैरेक्सियल होगी तो जिस पॉइंट से पास करेगी वो आर बाई टू होगा, और इसका मतलब आर बाई टू ही फोकस होता है। अरे आइए बात समझ में बेटा, आपको क्या रटना है कि मिरर के केस में R by two is the focus, ये फिक्स है, ये चेंज नहीं करता है। इसको बताने का रास्ता है जो मैंने बताया कि अगर रे पैरेलल होती है, पैरेक्सियल होती है, तो वो उस पॉइंट से पास करेगी जो फोकस कहलाएगा। तो सर क्या इसके लिए फोकस नहीं है? बेटा फोकस तो इस मिरर के लिए भी है, सब मिरर के लिए होता है। Focus is the property of mirror. रे की तो ना प्रॉपर्टी होती कि पैरेक्सियल नहीं है तो फोकस ही नहीं होगा। अबे फोकस तो होगा, बट ये फोकस से पास नहीं करेगी, क्योंकि फोकस तो आर बाई टू पे होगा और ये जहाँ से पास करेगी वो R by R minus R by two sec theta है। अबे गेटिंग माय पॉइंट? तो बेटा फोकस तो होगा। जैसे मान लीजिए कि दिल्ली है, अब कोटा से तुम लोग दिल्ली जाओगे भाई, तो दिल्ली तो फिक्स है ना, दिल्ली तो वही है। और मैंने आपसे कहा कि आप एक काम कीजिए, आप यहाँ से जयपुर जाइए, जयपुर से आप दिल्ली पहुँच जाएँगे, सीधा सीधा रोड है, आप इसमें पर्टिकुलर नंबर ऑफ हाईवे पे आपको चलना है और आप लोग दिल्ली पहुँच जाएँगे। मान लो मैंने बोल दिया आपको। अब भाई दिल्ली जाने का मैंने रास्ता बताया है, अब मान लीजिए अपन रोड तोड़ दिया पूरा पूरा, तो इसका मतलब क्या दिल्ली गायब हो जाएगा क्या? दिल्ली तो वही है ना भैया। सडनली रोड गायब कर दिया तो क्या दिल्ली गायब हो गया क्या? दिल्ली तो वही है ना भैया। तो इसी प्रकार से मैंने बोला कि अगर पैरेलल होगी, पैरेक्सियल होगी, ये रास्ता है वहाँ तक पहुँचने का, तो आफ्टर, अ, रिफ्लेक्शन जहाँ से पास करेगी वो फोकस होता है। पर फोकस तो मिरर की प्रॉपर्टी है यार, वो तो बताने का तरीका है कि अगर पैरेलल और पैरेक्सियल है ना, तो जहाँ से पास करती है ना वो फोकस कहलाता है ना। अब समझ में आ रही है ना? अगर मान लीजिए पैरेलल है और पैरेक्सियल है तो जहाँ से पास करेगी वो क्या कहलाएगा? फोकस। आई मेरी बात समझ में? फोकस किसकी प्रॉपर्टी होती है? मिरर की। फोकस कहाँ पे होता है? आर बाई टू पे। फोकस तो ऑलरेडी डिफाइंड है, फोकस तो फिक्स है, आर बाई टू पे होता है, या तो तुम्हें मिरर का आर पता हो, उसका आधा तो आधा कर ले और वहाँ से नाप ले, वही फोकस होगा। या तो पैरेक्सियल और पैरेलल रे डाल उस पर, जहाँ पे मीट करेंगी वही फोकस होगा। आई मेरी बात समझ में? लेकिन कोई भी रैंडम अगर लाइट आती है और वो आफ्टर रिफ्लेक्शन, रैंडम मतलब पैरेलल लाइट आ रही है और आफ्टर रिफ्लेक्शन जिस पॉइंट से पास कर रही है, अगर वो नॉन पैरेक्सियल है तो पॉइंट भी फोकस नहीं होगा, वो पॉइंट कोई भी रैंडम पॉइंट हो जाएगा और उस पॉइंट की डिस्टेंस इस पोल से r minus r by two sec theta होगी। बेटा ये क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार सवाल है, ये सवाल बनते हैं इसके ऊपर, मतलब बहुत ही प्यारा कॉन्सेप्ट है। फोकस कहाँ पे होता है? आर बाई टू पे। इस पे एम्स ने सवाल पूछा था, मैं आपसे पूछूँगा अभी, पर फोकस होता कहाँ पर है? आर बाई टू पर। आई मेरी बात सुने? और फोकस निकालते कैसे हैं अपन? किसी भी मिरर के ऊपर रे, पैरेलल रे डालिए या पैरेक्सियल, पैरेलल एंड पैरेक्सियल रेज डालिए, जहाँ से पास करेगी वही फोकस कहलाएगा। गेटिंग माय पॉइंट? तो बेटा आप सबसे पहले आप यहाँ पे ये नोट डाउन कीजिए कि फोकस के लिए, सॉरी पैरेक्सियल के लिए क्या-क्या पॉइंट्स कंसिडर हम लोग करते हैं। तो फटाफट से नोट डाउन कीजिए इन पॉइंट्स को जल्दी से फटाफट से। हाँ भाई, तो मैं आपको एक क्वेश्चन कराता हूँ। तो सबसे पहले आप क्वेश्चन को नोट डाउन कीजिए, एम्स का सवाल है। हाँ बेटा, तो अब आप देख रहे हैं यहाँ पे मैं आपको पूरा पूरा ये जो क्वेश्चन है ग्राफिक पे कराने वाला हूँ। तो बस मैं आपको सबसे पहले समझाऊँगा पूरा सवाल, आपको नोट डाउन नहीं करना, सिर्फ आपको समझना है किस प्रकार से सॉल्व हो रहा है। उसके बाद फिर मैं आपको नोट डाउन करने का टाइम दूँगा। सवाल में क्या पूछा गया है कि एक पैरेलल और paraxial, sorry only parallel ray आई, पैरेक्सियल तो बोला ही नहीं उन लोगों ने, ठीक है। सिर्फ पूछा क्या है कि एक पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस एक रे थी और वो क्या करिए आफ्टर रिफ्लेक्शन पास कर गई, तो एक्स पूछा गया है। अब बेटा आपको तो यहाँ पता है कि मैंने बता दिया कि पैरेलल पैरेक्सियल दोनों होनी चाहिए और ये सब फलाना ढिगना, लेकिन आपको कैसे पता लगेगा कि एग्जाम के अंदर जब आप होंगे तो बच्चा उसमें दिमाग में खोया रहता है कि ठीक है भाई फटाफट पैरेलल आई तो फोकस से पास करेगी, इसलिए इसको दिमाग से निकालना है। एम्स का सवाल था। देखो बेटा किस प्रकार सोल्व होगा। सबसे पहले रे आ रही है, अब जो रे आ रही है तो ये कहाँ से पास कर रही है रे, ये किसी पॉइंट से पास कर रही है। Getting my point? अब जो रे आ रही है वो कितने डिस्टेंस ऊपर आ रही है, वो एफ डिस्टेंस ऊपर आ रही है, एफ डिस्टेंस। तो देखो सेंटर ऑफ कर्वेचर से लेकर जो, जो पॉइंट जहाँ पे टच वो रिफ्लेक्शन हो रहा है, पॉइंट ऑफ रिफ्लेक्शन, उस पॉइंट से देखिए डिस्टेंस जो हो जाएगी वो आर के बराबर होएगी। अब चाहे आर कुछ भी हो पर are to F के बराबर होता है, क्योंकि फोकस हमेशा आर बाई टू के बराबर होता है। दिख रहा है आपको? तो ये हो जाएगा two R, sorry R by R by two, मतलब यहाँ पे डिस्टेंस जो है वो बन जाएगी two F. Getting my point? बेटा बेटा डिस्टेंस टू एफ है, ये एफ है, तो जो एंगल है, अब आपको एंगल कितना दिखाई दे रहा है, देखिए बेटा यहाँ पे अब आपको जो एंगल दिखाई देगा साइन थीटा बराबर मैं लिख दूँगा यहाँ पे F by two F which is equal to one by two, तो थीटा हो जाएगा थर्टी डिग्री, मतलब बेसिकली थर्टी डिग्री पे टच हुआ, थर्टी पे ही वापस आएगा, जहाँ से टच होकर निकलेगा वो दूरी कितनी हो जाएगी, R minus R by root two, sorry R minus R by two sec theta, and what is sec thirty, two by root three, तो आंसर हो जाएगा R minus R by two into two by root three, तो इसका फाइनल आंसर बनेगा R minus R by root three. Getting my point? तो बेटा पूरा सवाल है जिसको आपको नोट डाउन करना है, आप इसको पूरे को नोट डाउन कीजिए, उसके बाद फिर हम लोग इस चैप्टर को, चैप्टर को नहीं, इस लेक्चर को आज यहीं समाप्त करेंगे और मिलेंगे नए लेक्चर के अंदर नई एनर्जी के साथ में। थैंक यू सो मच, आते रहिए, सीखते रहिए, थैंक यू।